बुड मॉनिंग गाइज आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल उस्ताद कार किया गाइज आज हमारे पास आई हुए इंडिया की स्कोर्पियो यह 2014 15 का मोडल रहोगा इसके अंदर एसी बिल्कुल काम नहीं कर रहा है एक इंदर आ अइमरी क्या होते है कि कंप्रेसर चलता है तो उसके फ्रिक्ष्टन होता है और फ्रिक्ष्टन होने के बाद में यह फ्रिक्ष्टन जाते है तो इस वज़ेसे यह पूरी ला तो इसके चलते पूरी AC की जितने भी पार्टिकल से चेंज ही करने पढ़ते हैं कि बहुत बारीक लाइन्स होती है वो इसके अंदर जम जाता है तो इसके अंदर चेंज करने होते हैं अपनको और पूरी लाइनिंग जो है फ्लश करने पड़ती है और इसका पंच वाल यह सारी चीज़ें चेंज करने पड़ती है देखते हैं एक बार काम किया सोडेश्बॉट बार जा रहा है तो चलते हैं वह गाड़ी के तरफ हुआ है when तो गाइज यह है Scorpio जिसकी हम कूलिंग को निकाल कर उसको सर्विस कर रहे हैं और अवर अवरल पूरे AC का काम किया था इसके अंदर इसका कंडेंसर नया डाल दिया है अवर निकाल रहे हैं तो आएज देखते हैं कैसे फिटिंग कोली जा रही है और कैसे हो रहा है इसके दरगाओ झाल रहे हैं झाल पूर है पिटाई और देखते हैं तर ले योस्धिक हाव तर ले योस्वाव तर ले याव वोस्जाव झाल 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 फिटिंग खोल दिया है यह जो कंसोल है फ्रेंट में जिसके अंदर एसी विंग से अपना स्टीडियो और एसी के कंट्रोल लगे होते हैं वो खोल दिया है यह ग्लोब बोक्स खोल दिया है यह आपके एसी कंट्रोल पैनल्स कोल दिया है यह आपका गेर का कवर खोल दिया है और यह cluster meter का जो cover होता है वो निकाल दिया है रेडियो निकाल दिया है और अभी मैं दिखाता हूँ क्या-क्या fittings कोल दिया है कहां कहां से खोलें यह cluster meter का control console और यह dashboard यह सारी चीज़े खोल दिये और अभी dashboard को कैसे निकालते हैं वह मैं आपको बताता हूँ वाइस जैसा कि आप देख सकते हैं हाफ इसका जो है dashboard फोल दिया है तो सारी वाइरिंग और जो सारी चीज़े और सारी दिखने लगते हैं अभी नीचे का भी यह हाफ जो बचा हुआ है यह कोलेंगे उसके बाद में cooling coil बहार निकालेंगे और cooling coil को replace करेंगे तो देखते हैं कै यह होड़ागा है नहीं जो जो एगम्हेव बड़ से तो पहाईगा है जो जो चालेगा है वाई। इसेंबली निकाल लिये इसी के अंदर कूलिंग कोईल और हीटिंग कोईल आपका जो इसी फिल्टर होता है यह सारी चीज़ इसी के अंदर लगी होती है अपकूलिग कोईल के ऑफ यह है हमें रिख जो मेरा Inde SL n आपके उत कूलिंग कोईल के नौजल अपका नथे अंदर लगा अपकोलिंग लिकाल हुं रहा है वो सारी चीज में दिखाता हुम आपको और कैसी होती है कूलिंग कोईल कि एलए जुर गर सुपत सब्सकते साफ्बन्भी ए रसे इंगो अप्र। जान जान, जान जान, जान झान θα सबिए प्र sill दते साफ्व été कि एसे इना था कर दो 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 कि यह है कूलिंग कोईल जिसकी वज़े से आपके गाड़ी के अंदर थंडियावा आती है यही हीट एक्षेंजर का काम करती है इसके नीचे की तरफ ब्लोर होता है जो कि हवा को उपर की तरफ फ्लो करता है और वो ठंडी हवा आपके एसी विंट से आपकी गाड़ी के अंदर तक आती है और इसमें दिक्कत क्या होगी यह आप गाइस देख सकते हैं पूरी तरफ से पूरी ब्लोक हो चुकी है और इसके अलावा यह देखिए पूरी लिकेज पड़ी हुई है क्योंकि हमेशा नमी में रहती है तो पानी के वज़े से इसमें थोड़ी बहुत गल ही जाती है और इसलिए इसको चेंज कर रहे है तो देखते हैं और मैं एक बार आपको गाड़ बहुत करने के बाद देखते हैं सो गाइज यह है नई कूलिग कएल कि यहा चुकी यह दोनों मेंद तेफ्ट नहीं कूरा नीकूट नाą कूल हो है दोनों में आपको टिफ्रेंस दिखाता हूं कि कि इसना डिफ्रेंट है नहीं और पुराणी कूलिंग भैक जाई यह देखिए गाइज यह है डिफ्रेंस नहीं और पुरानी कोईल में तो अभी इसी को लगाएंगे देखते हैं किस तरह से लोगाइज अभी कूलिंग कोईल को फिक्स किया जा रहा है इसके बाद में इसको डैश्बॉर्ट में फिट कर दिया जाएगा यह देखते हैं कैसे क अजय है झाल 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 तो गाइस अभी कूल लगाने के बाद में इसकी हीटिंग कोईल को लगाया जायागा यह हीटिंग कोईल है देख सकते हैं अभी इस हीटिंग कोईल लगा रहे हैं तो पर चबराएब यह हीटिंग चीज़ 20 मी्हार कि आब मेंडर हुऊ़ कि आब ब्लिया चैब कि रउल कि बंडर फोंडर हुऊ़ कि आब बेड़ कर दो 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 अभी डेशबूर्ड वापस से फिट किया जा रहा है तो देख सकते हैं लगा दिये पूरी असेम्बली जिसके अंदर कॉलिंग आपका ब्लोर मोटर यह सारी चीजें होती है यह लगा दिये और अब पिटिंग देखता है किस तरह से की जारी है इसकी कर दो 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 अ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जो जो सामान जहां पर लगा वा था उसको वहीं लगा दिया गया है और गाड़ी अभी बिल्कुल चिल्ड हो चुकी है क्योंकि इसका पूरा एसी ही चेंज कर दिया है तो गाइज अगर आपको भी अपनी गाड़ी में एसी से